नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि कर रहे हैं और इसके साथ ही साथ हमने यूजीसी नेट पेपर वन के लिए जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सीरीज़ है वो भी शुरू की है, जिसमें हमने लगभग सत्तर प्रश्नों को discuss कर चुके हैं और सात लेक्चर हमारे इससे पहले हो चुके हैं उसके भी। तो आप चाहें तो हमारी प्लेलिस्ट में इकाई जो यूजीसी नेट पेपर वन के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी है, देखिए आप उसमें जाके वहाँ से उन लेक्चर्स को देख सकते हैं। अगर हम बात करें हिंदी साहित्य की, अगर जिसमें हमारा जो चौथा यूनिट हमारा चला है देखिए यूजीसी नेट हिंदी का, और ये वैचारिक पृष्ठभूमि वाला है। और इससे पहले हमने गांधी दर्शन के बारे में discuss कर लिया था, जो भी महत्वपूर्ण तथ्य गांधी दर्शन के बारे में थे। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले भी आपको कहा था कि आपका जो ये वाला पोर्शन है जो वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत आता है, जो दूसरे भाग के अंतर्गत हमने इसको रखा है। जैसे मान लीजिए आपका जो एक पार्ट था जहां पर हमने खड़ी बोली और फोर्ट विलियम कॉलेज, जो चीज़ें हम पहले से इसमें पढ़ते आ रहे थे, लेकिन जो दूसरी नई चीज़ें जोड़ी गई हैं देखिए, चाहे इसमें गांधी दर्शन हो, अम्बेडकर दर्शन हो गया हो, या फिर आपका लोहिया दर्शन, मार्क्सवाद, स्त्रीवाद और नारीवाद वगैरह जो भी है आपका, दलित विमर्श इत्यादि, इनको हमने भाग दो में शामिल करने की कोशिश की है ताकि ये अलग अलग तरीके से हम इनको पढ़ सकें। तो गांधी दर्शन के बारे में हमने विस्तार से बातें कर ली थी। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो है अम्बेडकर दर्शन। तो चलिए दोस्तों, बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और जान लेते हैं अम्बेडकर दर्शन के बारे में। सबसे पहले अगर आपको कभी भी ज़िंदगी में मौका मिले तो जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे देखिए, जिन्हें आधुनिक भारत का और संविधान का निर्माता भी कहा जाता है, तो उनकी जीवनी बहुत ही प्रेरणादायक है, न सिर्फ विद्यार्थियों के लिए बल्कि सबके लिए एक आदर्श है वो, और बहुत ही ज़्यादा प्रेरणा उनके जीवन से हमें देखने को मिलती है। हालांकि हम वहाँ यहाँ पर उनके जीवन को ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे और ना ही जीवनी से हमारा कोई ज़्यादा सरोकार है, क्योंकि यूजीसी नेट की परीक्षा में उनसे संबंधित जो है कि आपने उन, उनके जो दर्शन है, उनके जो विचार है, उसके बारे में ही थोड़ा सा पढ़ना है। और कभी आपको मौका मिले तो ज़रूर आप अंबेडकर के बारे में पढ़िएगा। तो यहाँ पर देखिए अम्बेडकर दर्शन की अगर हम बात करेंगे तो सबसे पहले लिखा गया है कि अम्बेडकरवाद अंबेडकर की विचारधारा तथा दर्शन है। तो देखिए कोई भी वाद कब बनता है, जब कोई दर्शन जिसको लोग फॉलो करते हैं, है ना। तो अंबेडकर के जो विचार थे जिनको आज के समय में या उस समय के पश्चात लगातार अस्तित्व प्रदान किया गया, वही चीज़ क्या कहलाई बाद में, अम्बेडकरवाद कहलाया या फिर अम्बेडकर दर्शन के नाम से उसको जाना गया। स्वाधीनता आंदोलन के दौरान उत्पन्न इस विचारधारा ने दलितों पर होने वाले शोषण व दमन, तो यहाँ पर वर्धमन हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा, यहाँ पर आएगा आपका शोषण व दमन के विरुद्ध काफ़ी उग्र तेवर अपनाया। तो देखिए जो आपका अम्बेडकरवाद है ये मेनली किसके ऊपर था, ये था आपका जो दलित है उनके उत्थान के लिए ही ज़्यादातर जो दलितों के ऊपर हम देखते हैं कि जो आपके अंबेडकर थे उन्होंने काम किया है और संपूर्ण जीवन उनका संघर्षों में ही बीता है। ठीक है, तो बहुत ही ज़्यादा मैं पहले भी आपको कह रहा हूँ कि प्रेरणादायी हैं और जो जो कष्ट उन्होंने अपने बचपन में सहे थे उनसे ही उन्होंने प्रेरणा ली और दलितों के उद्धार के लिए उन्होंने अपने जीवन में शुरुआत से लेकर के अंत तक अनेक काम किए हैं और इसी के चलते उनको आप देखेंगे कि सिंबल ऑफ नॉलेज भी कहा जाता है और साथ ही साथ जो दलित हैं उनका उद्धारक, उद्धारकर्ता या तारणहार के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट देखिए, इसके बाद ये कहा गया है कि स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, बौद्ध धर्म, विज्ञानवाद, मानवतावाद, सत्य, अहिंसा इत्यादि ये विषय डॉक्टर अंबेडकर या फिर अम्बेडकरवाद के प्रमुख सिद्धांत माने जाते हैं। तो देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं यूजीसी नेट के पेपर के रिगार्डिंग कि इसमें से कई बार आपने देखा होगा किस तरीके से ही परीक्षा में पूछा जाता है कि कौन से जो विषय हैं अम्बेडकरवाद से संबंधित हैं या गांधीवाद से संबंधित हैं, है ना। तो इस चीज़ को भी आपने नोट डाउन करते जाना है कि इन्होंने किस चीज़ को पर बल दिया था, स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा और बौद्ध धर्म। आप देखते हैं कि जीवन के अंतिम समय से पूर्व इन्होंने क्या कर दिया था, बौद्ध धर्म अपना लिया गया था। तो उसका और विज्ञानवाद का, मानवतावाद और जो सत्य अहिंसा जिसकी बात महात्मा गांधी भी करते थे, हालांकि यहाँ पर ये दोनों सेम सेम लग रहे हैं लेकिन इनमें बहुत ज़्यादा अंतर है एक दूसरे के। ये आप देखते हैं कि जो आपका गांधीवाद है उसको ये कहीं ना कहीं बुरा तो नहीं कह सकते, लेकिन उसका ये खिलाफत करते हैं एक तरीके से उनकी कुछ एक चीज़ों की। ठीक है, तो वो हम आगे जानेंगे कि कौन सी चीज़ें गांधीवाद की इनको थोड़ी सी नागवारा थी और कौन से मार्क्सवाद से भी इनके थोड़ी सी अलगाव है अम्बेडकरवाद का। क्लियर है, क्योंकि आपने देखा होगा कि मार्क्सवाद से एक इस तरीके से प्रश्न पूछा गया था, देखिए स्थापना और तर्क वाला था वो, हालांकि कि दलित चिंतन और साहित्य में जो अभिव्यक्त मनुष्य है वो गांधी का क्या है, हरिजन ही है। ठीक है, फिर ये कहते हैं कि दलित साहित्य मुख्यतः जो बाबा साहब अंबेडकर थे उसके सामाजिक राजनीतिक चिंतन को अपनाया गया है। ठीक है, तो ये दूसरी चीज़ तो है, देखिए वो तो सही है कि दलित साहित्य में जो बाबा साहब अंबेडकर है, देखिए उनके जो सामाजिक और राजनीतिक चिंतन थे उसको अपनाया गया है। लेकिन पहले जो स्थापना में ये चीज़ दी गई थी उसमें कि जो दलित चिंतन और साहित्य में अभिव्यक्त जो है देखिए वो कौन है, वो मनुष्य गांधी का हरिजन ही है। ठीक है, तो ये चीज़ क्या है, ये इन्होंने नहीं मानी है। आप आगे हम इसमें इसके बारे में देखेंगे कि जो इनका दलित है वो न सिर्फ गांधी द्वारा जो हरिजन जिसको कहा गया है वो है, बल्कि महिलाओं और जो दूसरे वंचित वर्ग हैं उनको भी इसमें इन्होंने शामिल करने की कोशिश की है। ठीक है, तो इसलिए जो दलित आपका दलित विमर्श है या फिर अम्बेडकरवाद जो है आपका, वो गांधीवाद से थोड़ा सा भिन्न इसको मानते हैं। चलिए आगे हम देख लेते हैं। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर लिखा गया कि छुआछूत को नष्ट करना, दलितों में सामाजिक सुधार, भारत में बौद्ध धर्म का प्रचार व भारतीय संविधान में निहित अधिकारों तथा मौलिक अधिकारों की रक्षा करना। तो ये क्या है, ये भी विशेष जो विषय हैं, देखिए छुआछूत को मेनली इन्होंने नष्ट करने की कोशिश की और उनका सामाजिक उद्धार करने की बात कह-, कहते थे, है ना। बौद्ध धर्म का प्रचार और भारतीय संविधान में निहित जो अधिकार तथा मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, एक नैतिक और जाति मुक्त समाज की रचना और भारत देश की प्रगति, यह प्रमुख उद्देश्य, उद्देश्य इसमें शामिल हैं। तो ये चीज़ें इसमें शामिल हैं। सिंपली आपसे अम्बेडकरवाद या अम्बेडकर दर्शन के बारे में पूछा जाए कि अंबेडकर के जो विचार थे, उनकी जो विचारधारा थी, है ना, उसी को नाम क्या दिया गया, अम्बेडकरवाद दिया गया। और ये मेनली किस चीज़ को फोकस करते थे, आपका जो दलितों पर हो रहे शोषण और दमन के विरुद्ध ये उठ खड़ा हुआ एक विचार था, ठीक है। तो नेक्स्ट देखिए, जो अम्बेडकरवादी सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक विचारधारा इसको माना जाता है। जो अम्बेडकर दर्शन है क्या है, सामाजिक, राजनीतिक और धार्मिक एक विचारधारा है। तो ये था अम्बेडकर दर्शन के बारे में इसका संक्षिप्त सा इंट्रोडक्शन और थोड़ी सी जानकारी कि क्या है अम्बेडकरवाद। चलिए अब हम देख लेते हैं कि अम्बेडकरवाद किससे निकला है। तो ये आपका अंबेडकर, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, देखिए उनसे निकला है। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ हो सकती है इस तरीके से पूछा जाए, मैंने पीछे वाले लेक्चर में भी आपको एक चीज़ कही थी, या तो आपको जितने भी आपके दर्शन लगे हैं उनको चलाने वाले जो प्रमुख नेता रहे हैं, है ना, या उनके केंद्र में जो नेता हैं उनको जन्म या काल के अनुसार आपको रखने को कहा जा सकता है, या इस तरीके से पूछा जा सकता है कि इनका जन्म स्थान कहाँ है, उसके उसमें आप देखते हैं कि मैच करने को कई बार दिया जाता है कि इनका मिलान कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं उनका जन्म कब हुआ था, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू में हुआ था। हालांकि मैंने पहले आपको कहा कि हम इनकी जीवनी के बारे में नहीं पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं या छोटे-छोटे जो इनके अंश हैं उसके बारे में हम ज़रूर बात करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि अंबेडकर जी को विलक्षण प्रतिभा का धनी माना जाता है। तो ये बात तो सत्य साबित है कि जो डॉक्टर अंबेडकर थे वो क्या है, वो बचपन से ही मेधावी और विलक्षण प्रतिभा के धनी माने जाते हैं और ये अपने माता-पिता की चौदहवीं संतान मानी जाती हैं। और इनका जो सरनेम था वो पहले क्या था, सकपाल था, लेकिन बाद में इन्होंने अपना नाम क्या कर दिया था, अपने एक गुरु के नाम के आधार पर इन्होंने क्या किया था, अंबेडकर रखा था, ठीक है। तो ये इनके बारे में ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन है। हालांकि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बारे में अगर उनके जीवन परिचय के बारे में पढ़ने लगेंगे तो हमारे लिए जो है समय कम पड़ जाएगा, क्योंकि इन्होंने इनका इतना ज़्यादा योगदान रहा है। और इसी का परिणाम था कि इनको जो है, जो बड़ौदा के महाराजा थे देखिए, उन्होंने क्या कर दिया था, छात्रवृत्ति देकर इनको उच्च शिक्षा के लिए विदेश भेजा था। तो ये भी बहुत ही ज़्यादा जो सयाजीराव गायकवाड़ थे देखिए, है ना, उन्होंने इनको क्या भेजा था, विदेश भेजा था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जो आपके अंबेडकर थे वह अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक इनको माना जाता है और दलितों के उद्धार के लिए उन्होंने कई आंदोलन चलाए हैं।
किसान और महिलाओं के अधिकारों के लिए भी ये सदैव समर्पित रहे। तो देखिए, ये चीज़ मैंने आपको पहले भी कह दी कि जो दलित विमर्श है या जो दलित साहित्य है, आगे हम दलित साहित्य के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर हम मेनली आपको किसके बारे में पढ़ा रहे हैं, जो आपका अंबेडकर है। तो ये कहते हैं कि जो सिर्फ आपके दलितों के उद्धार के लिए उन्होंने बात नहीं की, बल्कि आपका किसान और महिलाओं के अधिकारों के लिए भी ये सदैव लड़ते रहे और संघर्ष करते रहे। वह स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि एवं न्याय मंत्री बने। वे भारतीय संविधान और आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं। तो ये बात भी आपको मैंने पहले ही बता दी कि ये क्या माने जाते हैं आपके जो भारतीय संविधान और आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में इनको जाना जाता है। तो ये ब्रीफ सा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन था किसका, अंबेडकर जी का। देखिए, और एक इनके बारे में महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि इन्हें सिंबल ऑफ नॉलेज के नाम से भी जाना जाता है। बहुत सारे कष्टों को सहने के पश्चात भी इन्होंने अपना जो अध्ययन था उसको नहीं छोड़ा और विदेश में जाकर भी अपने देश के लिए ही ये सोचते रहे, है ना। देश की जो तबका था, है ना, गरीब तबका था, जो जो वंचित था, है ना, शोषित वर्ग था, उसके लिए इन्होंने हमेशा प्रयास किए हैं। ठीक है, अगर हम बात करें देखिए अंबेडकर के बारे में, तो इन इन्होंने न सिर्फ आंदोलनों में भाग लिया बल्कि इन्होंने जो लेखन का कार्य भी किया है। इनकी जो प्रमुख रचनाएं मानी जाती है, देखिए इनकी महत्वपूर्ण जो आत्मकथा है, देखिए वेटिंग फॉर अ वीज़ा, ठीक है, तो इन्होंने 1935 में इसको लिखा था, है ना। कास्ट इन इंडिया ये 1917 में इन्होंने लिखा है। फिर हु वर द शूद्र, कि शूद्र कौन है भाई, है ना, ये 1946 में इन्होंने लिखा। और 1948 में इन्होंने ओरिजिन ऑफ अनटचेबल इनकी एक कृति आई है और इसके साथ ही साथ द एनिहिलेशन ऑफ कास्ट भी इन्होंने 1936 में लिखी है। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं हैं, हो सकता है इनके बारे में पूछा जाए तो इसके बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो ये थे अंबेडकर और इनकी जो प्रमुख रचनाएं थी उसके बारे में मैंने आपको थोड़ी सी बातें बता दी। अब हम देख लेते हैं कि जो अम्बेडकर दर्शन है उसके संबंध में और कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं कि जिन चीज़ों को ज़्यादा जो है अंबेडकर या अम्बेडकरवादी जिनको फोकस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो आपका सबसे पहली चीज़ इसमें कहा, क्या कहा गई है, तो ये है दलित समस्या भारत की सबसे बड़ी समस्या। तो जैसा कि हमने पहले ही कहा कि जो अम्बेडकरवादी हैं उन्होंने दलितों के उद्धार के लिए कार्य किए, लेकिन साथ ही साथ इन्होंने क्या किया, आपके जो महिलाएं, किसान और जो निम्न तबका है या जो वंचित वर्ग है उसके लिए भी इन्होंने काम किया है। लेकिन मेन जो केंद्र इस जो माना इन्होंने वो किस चीज़ को माना है, दलितों की समस्या को भारत की सबसे बड़ी समस्या ये मानते थे। तो देखिए इसमें जो आपके भीमराव अंबेडकर जी हुए हैं, देखिए इन्होंने खुद क्या कहा था कि मेरे लिए मेरे व्यक्तिगत हितों से ज़्यादा महत्वपूर्ण राष्ट्र के हित हैं, किंतु यदि दलितों के हित और राष्ट्र के हित के बीच कोई टकराव की स्थिति आएगी तो मैं दलितों के हित को वरीयता दूंगा। तो देखिए इन्होंने क्या साफ शब्दों में यहाँ पर इन्होंने खुद ही जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे उन्होंने यह माना है कि मेरे लिए क्या है, सबसे पहले व्यक्तिगत हित से पहले क्या है, देश के हित हैं, लेकिन यदि दलितों के हित और राष्ट्र के हित में टकराव हो गया कहीं तो वो दलितों के साथ ही खड़े होंगे। तो इसलिए इस आधार पर हम कह सकते हैं कि दलित समस्या क्या है, भारत की सबसे बड़ी समस्या किसने मानी है, अम्बेडकरवादियों ने मानी है। क्लियर है? तो ये था थोड़ा सा इनका जो पहला और प्रमुख चीज है ना। तो जो राष्ट्रीय एकता है देखिए उसके नाम पर जो दलित समस्या को टाल देने की प्रवृत्ति, जिस उस प्रवृत्ति को इन्होंने क्या है कतई भी स्वीकार नहीं किया हुआ है। ठीक है, तो ये पहली महत्वपूर्ण चीज है अम्बेडकर दर्शन के बारे में। दूसरी चीज है देखिए कि जाति व वर्ण विहीन समाज की ये कल्पना करते हैं। तो देखिए जाति और वर्ण विहीन समाज, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये थोड़ा सा आप गांधीवाद से थोड़ा सा हटके इन्होंने कही है। गांधीवाद में हम देखते हैं कि उन्होंने राज्य विहीन समाज की कल्पना की थी, लेकिन ये क्या कर रहे हैं आपके जाति व वर्ण विहीन समाज की कल्पना यहाँ पर करते हैं। ठीक है, तो इसमें गांधी और जो आपका अंबेडकर है उनमें टकराव की स्थिति भी आप देखते हैं कि जो आपके अंबेडकर हैं वो ये कहते हुए साफ नजर आते हैं कि गांधीवाद एक तरफ तो क्या करता है, वो राज्यों को, राज्य की समाप्ति की बात करता है, लेकिन जाति व्यवस्था के ऊपर या वर्ण व्यवस्था को वैसे ही बनाए रखना चाहता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए कई हिंदू धार्मिक ग्रंथ जाति व्यवस्था को बढ़ावा देते हैं। तो ये कौन मानते हैं, अम्बेडकरवादी आपके जो मानते हैं देखिए कि ये जो अम्बेडकरवादी थे वो मेनली क्या करना चाहते थे, जाति व्यवस्था और वर्ण व्यवस्था को पूरी तरह से वो समाप्त करना चाहते थे, है ना। इनका मानना ये था कि इसके बिना हम क्या कर सकते हैं, जो इक्वालिटी है, जो समानता है, उसका आदर्श कभी भी नहीं पा सकते। जाति को ख़त्म करने का मतलब वो मानते थे कि सिर्फ यही नहीं है कि हम एक साथ उठेंगे बैठेंगे, लेकिन उसका मतलब ये क्या था कि हमारा दिमाग जो है, हमारा मस्तिष्क जो है, वहाँ से इस चीज़ को नष्ट कर दिया जाए। जब तक ये चीज़ नहीं होगी तब तक बिल्कुल भी इसका समाधान नहीं हो सकता। और आज भी हम देखते हैं कि हमारे भारतीय समाज में आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी आज जो जाति की समस्या है वो कहीं ना कहीं बनी हुई है और उसका बहुत ज़्यादा प्रभाव हमारे राजनीतिक जीवन, हमारे सामाजिक जीवन और धार्मिक जीवन में हमें देखने को मिलता है। और आए दिन आप खबरों में देखते रहते हैं कि आज फलाने मंदिर में जो है इसके जो दलितों के ऊपर अत्याचार हुआ या किसी महिलाओं के ऊपर शोषण हुआ, है ना, या फिर जो वंचित वर्ग के और लोग हैं उनके ऊपर जो है अटैक किया गया। ऐसी खबरों से आज भी हमारा समाज भरा पड़ा है। तो इस चीज़ की जो भर्त्सना उस वक्त अम्बेडकरवादियों ने कर दी थी या अंबेडकर जी ने स्वयं कर दी थी, तो ये दूसरा इनका महत्वपूर्ण इसका पहलू माना जाता है अम्बेडकर दर्शन में। तो दूसरा इनका विचार है कि जाति व वर्णविहीन समाज की ये कल्पना करते थे। तो इसमें बात कही गई है देखिए कि कई हिंदू धार्मिक ग्रंथ क्या करते हैं, जाति व्यवस्था को बढ़ावा देते हैं। इसमें जिक्र अगर हम करेंगे तो आपका जो मनुस्मृति का भी जिक्र आता है कि जो स्वयं अम्बेडकर अम्बेडकर थे उन्होंने इसको जला दिया था। ठीक है, और इसी चीज़ के लिए हम देखते हैं कि मनुस्मृति में भी आपको ऐसी चीज़ें बहुत सारी मिल जाएंगी और आपके जो दलित साहित्यकार हैं उन्होंने स्मृति को या मनुस्मृति को नष्ट करने की बात कही हुई है। क्लियर है? तो इसलिए जाति व्यवस्था को खत्म करने की शर्त है कि हिंदुओं का सिर्फ एक प्रमाणिक धर्म ग्रंथ स्वीकार किया जाए जो जातिवाद जैसी गलत धारणाओं का समर्थन न करता हो, शेष सभी ग्रंथों को कानूनी तौर पर निषेध कर दिया जाना चाहिए। तो ये भी कौन मानते हैं? आपके जो अम्बेडकरवादी लोग हैं या जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस चीज़ को मानते हैं, है ना, कि इनका मानना है कि बहुत सारे जो धार्मिक ग्रंथ हैं वही क्या है, जाति व्यवस्था को बढ़ावा देते हैं। चलिए इसके पश्चात अब हम इनका जो तीसरा महत्वपूर्ण इसमें पहलू है देखिए वो कौन सा है अम्बेडकर दर्शन में, वो कहता है हिंदू धर्म त्यागने का आह्वान ये करते हैं। तो देखते हैं आप इस चीज़ में कि अंबेडकर ने ये कहा था कि जो हिंदू समाज है वो दलितों की जो मानवोचित गरिमा है उसको वो प्रदान नहीं करता है। ठीक है, कौन? जो आपका हिंदू समाज है वो दलितों को वंचित ही रखता है उन सब चीज़ों से, वो जो गौरवमयी जो वो एक गौरव से या गर्व से उसको क्या है एक तरीके से उसको वंचित रखता है। ठीक है, एंड मृत्यु से पूर्व हजारों समर्थकों के साथ हिंदू धर्म त्याग कर उन्होंने बौद्ध धर्म अपना लिया था। और इसी चीज़ को है ना उन्होंने कहा था कि जो गौरव उनको सम्मान उनको नहीं मिल रहा है उसी के चलते उन्होंने क्या कर दिया था कि हिंदू धर्म छोड़ देना चाहिए। और स्वयं भी उन्होंने क्या किया, 1956 में इन्होंने अपनी मृत्यु से पहले कई अपने समर्थकों के साथ कौन सा धर्म अपना लिया था, बौद्ध धर्म अपना लिया था, है ना। और यहीं से हम मानते हैं कि जो नव बौद्ध आंदोलन था जिसको नियो बुद्धिस्ट मूवमेंट की शुरुआत मानी जाती है। ठीक है, तो ये चीज़ इनके संदर्भ में महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। ठीक है, तो ये था हिंदू धर्म त्यागने का जो इन्होंने आह्वान किया था। और स्वयं जो आपके अंबेडकर थे देखिए वो कहते थे कि बौद्ध धर्म सबसे बेहतर विकल्प है क्योंकि न तो इसमें मनुष्यों के बीच कोई भेदभाव है और न ही इस लोक से परे किसी दूसरे लोक की झूठी या नकली कल्पनाएं हैं। तो ये बौद्ध धर्म को मानते थे। तो ये इसके बाद जो अगला है देखिए चौथा पॉइंट, इसमें ये कहा गया है कि महिलाओं व अन्य जो वंचित वर्गों की मुक्ति पर भी ये बल देते थे। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही कह दी कि दलितों की मुक्ति के साथ साथ ये क्या करते थे, जो वंचित वर्ग हैं समाज में, जो पिछड़े वर्ग हैं, उनको भी ये क्या कर देते थे, उनकी मुक्ति पर इन्होंने बल दिया। और यहाँ पर देखते हैं आपकी जो मार्क्सवादियों की तरह यह नहीं मानते कि जो आपका मानव समाज की जो मूल समस्या गरीबी और जो आर्थिक शोषण की है, है ना, और ना ही ये नारीवादियों जो स्त्री विमर्श जिसको फेमिनिस्ट फेमिनिस्ट कहते हैं देखिए उसकी तरह ये विचार का पक्षधर है कि मूल समस्या क्या है, लिंग भेद है, है ना।
तो इन, इनका मानना क्या है कि जो भारतीय समाज की मूल समस्या है वो है आपका जातिगत भेदभाव, कि जाति के आधार पर किसी को छोटा और किसी को निम्न समझा जा रहा है। और साथ ही साथ जो आपकी महिलाएं और दूसरी जो चीज़ें हैं, देखिए जो आपका वंचित वर्ग हैं, जो पिछड़े वर्ग हैं, जिनको चाहे वो किसी भी जाति से संबंध रखते हों, अगर उनका शोषण हो रहा हो तो वो अपने आप में ही दलितों की श्रेणी में आ जाते हैं। ठीक है, तो इनकी मुक्ति पर भी इन्होंने विशेष बल दिया है। और इसके अलावा जो महत्वपूर्ण चीज़ है देखिए कि वर्तमान में अगर हम राजनीति में अम्बेडकरवाद को देखते हैं तो 1978 से लेकर के जो नामदेव ढसाल और उदित राज इसी विचारधारा से संबंधित रहे हैं। कांशीराम से लेकर के नामदेव ढसाल जो आपके कहाँ से हैं, महाराष्ट्र, और उदित राज देखिए है ना, जो नामदेव ढसाल महाराष्ट्र से और उदित उदित राज जो आपके उत्तर प्रदेश में है देखिए। ठीक है, उन जो वहाँ तक इसको क्या मानते हैं, ये सब लोग क्या हैं, इसी विचारधारा से संबंधित हैं। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि देखिए जो आपका अम्बेडकरवाद है, है ना, वर्तमान जो भारतीय राजनीति में इसका प्रभाव ज़्यादा देखने को हमने मिलता है आज के समय में, है ना। इसका महत्वपूर्ण जो उदाहरण और पहला उदाहरण सबसे पहले था पहाड़ी गांधी, जो बाबा कांशीराम थे, उनके द्वारा जो उन्नीस सौ अठहत्तर में देखिए बामसेफ उसकी स्थापना था, बामसेफ था, और जिसकी सीमाओं को देखते हुए 1981 में जो डी एस फोर या अर्थात जो दलित शोषित समाज संघर्ष समिति का गठन किया गया। और ये चीज़ें आगे बहुजन समाज पार्टी जिसका हम देखते हैं कि जिसका निर्माण जो आपका किया गया और वर्तमान समय में अम्बेडकरवाद पर आधारित सबसे बड़ा जो राजनीतिक दल वो बनकर उभरा है। ठीक है, तो इसके साथ ही साथ आपका दलित पैंथर्स जो नामदेव ढसाल का हमने जिक्र किया यहाँ पर, है ना, उस पार्टी का, और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश में जो आपकी इंडियन जस्टिस पार्टी, इसी विचारधारा की ये उदाहरण है। और लगातार जो आपका अम्बेडकर दर्शन है या अम्बेडकर विचारधारा है, इस पर वो इससे प्रभावित हैं। ठीक है, तो ये थे जो आपके प्रमुख अम्बेडकर दर्शन के बारे में अम्बेडकरवादियों का जो विचार थे। इसके अलावा अब हम देख लेते हैं आपके इसके पश्चात कि अम्बेडकर दर्शन और राष्ट्रहित के जो कार्य हुए हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो मानी जाती है, समस्त वर्ग के प्रतिनिधित्व पर ये बल देते हैं कि चाहे किसी भी वर्ग का कोई क्यों ना हो, है ना, महिला हो, दलित हो, पिछड़ा हो या सामान्य वर्ग का ही क्यों ना हो, वह अपनी रचनाओं में सबके विकास की बात करते हैं। लेकिन आज हम आज़ाद हुए लगभग हमें इतना समय हो गया, लेकिन फिर भी अभी तक सही तरीके से समस्त वर्ग के लोगों को प्रतिनिधित्व नहीं मिला है, है ना। और इसी चीज़ के लिए जो दलित आपका जो अम्बेडकर दर्शन है वो कहता आया है कि सब वर्ग के लोगों को क्या है, प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। नेक्स्ट जो चीज़ है देखिए, सर्वजन हिताय पर प्रमुख बल। तो सबसे जो महत्वपूर्ण चीज़ है आप देखते हैं भी है कि जो आपके अम्बेडकरवादी हैं देखिए सर्वजन हिताय, सबके हित की ये बात करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर भी हम देखते हैं कि किसी के हित की बात आज के समय में हो सकता है चीज़ें कम हुई हों, लेकिन फिर भी अच्छी तरीके से अभी भी सभी का हित हम देखते हैं कि नहीं है। और ये चीज़ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जब भारत का संविधान बनकर तैयार हुआ था, जिसमें डॉक्टर अंबेडकर ने ये बात कही थी कि सर्वजन हिताय की बात इन्होंने रखी है और प्रमुखता से इसको जोर दिया इसके ऊपर था इन्होंने। और एक महत्वपूर्ण चीज़ और है देखिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की कि हमारे संविधान निर्माता हैं, ये चीज़ हम हालांकि पहले भी बता चुके थे, ये भी राष्ट्रहित का सबसे बड़ा और प्रमुख अहम काम इनका माना जाता है। भारत का सबसे बड़ा लोकतंत्र बनना, तो भारत को सबसे बड़ा लोकतंत्र बनाना, ये भी आप देखते हैं कि इसके पीछे भी जो आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं उनका बहुत ज़्यादा अहम योगदान माना जाता है कि देश के विभिन्न विभिन्न अन्य जो आपके विश्व के देश हैं उनसे कुछ ना कुछ चीज़ें उन्होंने ग्रहण की है, जो सही चीज़ें हैं उनको हमारे संविधान में शामिल किया है और जो यहाँ पर लोकतंत्रात्मक व्यवस्था है उसको मजबूत करने में इनका अहम योगदान माना जाता है। और जो आपके अम्बेडकर दर्शन है देखिए, या जो अम्बेडकरवादी हैं ये अंतर्जातीय विवाह का समर्थन करते हैं, इसीलिए जो आपका जो जाति व्यवस्था है इसको ख़त्म करने के लिए इसको एक महत्वपूर्ण पहलू ये मानते हैं। नेक्स्ट है देखिए जो महार सत्याग्रह है, है ना, जो आपका महार सत्याग्रह है ये भी एक प्रमुख कार्य माना जाता है अम्बेडकरवादियों का, है ना। समाज में जो समानता व्याप्त करने के लिए इन्होंने आंदोलन किए, जिनमें प्रमुख जो माना जाता है महार सत्याग्रह है, और जिसमें उन्होंने आपके अछूतों को जो आपका तालाब से पानी लेने की प्रक्रिया को शुरू किया था और जो अभिजात वर्ग थे इसका विरोध करते थे, लेकिन इस पर इन्होंने क्या किया, सत्याग्रह किया, ठीक है। और सत्याग्रह कुप्रथा के पश्चात इस कुप्रथा और जो आपका महार सत्याग्रह के आधार पर इनको क्या किया, इस कुप्रथा का इन्होंने अंत किया। उसके बाद देखिए कि आरबीआई की स्थापना में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का विशेष योगदान। तो जैसा कि हमने पहले ही कहा कि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे ये अर्थशास्त्री भी रहे हैं, राजनीतिज्ञ भी रहे हैं, तो इन्होंने जो आरबीआई की स्थापना में इनका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, ठीक है। और अर्थशास्त्री थे, है ना, संविधान सभा में जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे और इन्होंने जो भारत का संविधान लिखकर एक बड़े लोकतंत्र की नींव रखी थी। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी जो अम्बेडकरवादियों के बारे में बताई जाती है। इनका जो मूल संदेश रहा है देखिए, शिक्षित बनो, संगठित रहो व संघर्ष करो। तो ये कहते थे अपने जो जाति के लोग थे या जो वंचित वर्ग था उनके लिए इनका यही संदेश था कि सब लोगों को क्या है, शिक्षित होने की ज़रूरत है, संगठित रहने की ज़रूरत है और संघर्ष करने की ज़रूरत है, तभी समाज का जो दबा कुचला वर्ग है वो आगे आ सकता है। आज हम देखते हैं कि जिस प्रकार भारतवर्ष के लिए गांधी दर्शन की आवश्यकता है, या जिस प्रकार मार्क्सवाद की आवश्यकता है, या जिस प्रकार आपके दूसरी चीज़ों या नारीवाद या दो और अलग जो जो भी महत्वपूर्ण पहलू हैं, उसी तरीके से जो आपका अम्बेडकर दर्शन है उसका भी अपना एक अहम आपका होना बहुत ज़रूरी है और वो आवश्यक है हमारे लिए, क्योंकि अम्बेडकर दर्शन छात्रों के लिए क्या है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जो इन्होंने यहाँ पर बात कही है, देखिए, शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो, क्योंकि छात्र ही किसी भी राष्ट्र की नींव या रीढ़ की हड्डी हम जिसको कह सकते हैं, क्योंकि आज का छात्र ही कल दिन का क्या है, हमारा नेता है और वो एक नागरिक है, है ना। अगर वो सक्षम होगा तभी हमारा जो समाज है वो आगे की ओर जा सकता है। और जो शिक्षा है, शिक्षा के माध्यम से समाज की हर समस्या का समाधान किया जा सकता है। तो यही मूल संदेश डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का था और इसी उम्मीद के साथ कि आप सब लोगों को आज का ये प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर इसमें मुझसे कुछ एक चीज़ें छूट गई हैं या कुछ और चीज़ें ऐसी हैं या आपके कुछ सुझाव हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।